हिलो टुडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में आज हम इस्टार्ट करने वाले हैं आपका एक अलग सब्जेक्ट चुकि अभी तक हमने नहीं पढ़ा है अभी तक हमने सोसियोलोजी आपका कर लिया प्रथम समिष्टर के बारे में हम बात कर रहे हैं अगर आपको चैनल पर प्लेलिस्ट भी मिल जाएगा है जिसमें आपके हर सब्जेक्ट पूरा सीरियल वाईज है तो आप जागर के वह चैनल पर विजिट जरूर कीजिए देखिए अगर आपको पसंद आता है सब्सक्राइब जरूर कर लेजिएगा ओके तो आज हम बात करने वाले हैं सिच्छा सास्त्र का जो की बीए फश्टियर का है यूनिट नंबर वन प्रथम समिष्टर का इस चैप्टर का है जो यूनिट नंबर वन है इसका नाम है एज सिच्छा है एजुकेशन है इसका कॉंसेप्ट क्या है इसका संप्रत्य क्या है और इसका एम क्या है उद्देश ही क्या है सिच्छा का संप्रत्य है और सिच्छा का उद्देश ही क्या है इस सीच के बारे में हमको बात करनी है तो देखो जो आपका यह चैप्टर है ना यह तो सबसे पहले समझदी कोशिश को रोकि हमारा जो भारत रहा है वह हमेसा से सिच्छा प्रदान देश रहा है हमेसा से हमारे भारत में सिच्छा को लेकर के काफी महत्वपूर गूर्मिका रही है और सिच्छा और बिद्या को कही न कही एक जैसा connection के तरह मतलब एक प्रत्य के तरह दिखा गया है प्रयायवाची के तरह दिखा गया है कि सिच्छा किसका प्रयायवाची है बिद्या का प्रयायवाची है बिद्या ही इसे क्या आता है बिमुक्ती मिलती है तो इस तरीके से तमाम सारे महारिषी है और तमाम सारे जो भारतिये साहितकार रहे हैं या जिनोंने सिच्छा सास्त के बारे में बात क्या हुआ है सिच्छा के बारे में बात क्या हुआ है उन्हें देखा है कि जो सिच्छा है न वो केबल किसी एक प्रेटिकुलर चीज के बारे में बात नहीं करती है कि सिच्छा आपके मास्तिस का बिकास करती है नहीं जो हमारी education है, ये क्या करती है, स्रवांगीड विकास करती है, स्रवांगीड मतलब सभी अंगों का विकास करती है, आपकी body भी बढ़ रही है, आपकी body तो बढ़ी रही है, आपका education mind बढ़ रहा है, आपका concept mind बढ़ रहा है, आपका reasoning power है, वो बढ़ रहा है, तो सिच्छा ज नहीं है कि आपको इस्पोर्ट नहीं सिखाया जा रहा है तो सिच्छा का मतलब है जिसमें क्या हो आपका सर्वांगीड बिकास हो सिच्छा में कहा गया है कि सिच्छा में हमारे हाँ बिद्या और ग्यान को बहुत ही प्रयावाची समझा गया है कि जो बिद्या है वो ग्यान से मिलता है शैनि कि ग्यान और ग्यान और ग्यान एक दूसरे के क्या है प्रयावाची है कि ग्यान मतलब बिद्या तो इस तरीके से बताया है हमारे हाँ कि बिद्या बिहीन पसु भी समाना शैनी कि बिद्या बिहीन मतलब बिद्या के बिना अगर कोई परसन है जिसको बिद्या नहीं पता है जिसने बिद्या नहीं सीखिये ग्यान नहीं सीखा है तो ज्यान के विना क्या कहा गया है कि बिद्या विहीन पसु भी शमाना है श्यानि कि जो बेक्ती बिद्या गरहड नहीं करता है जिसके पास ज्यान नहीं है वो पसु के समान है श्यानि कि ज्यान को बहुत जादे महात्वपूर भोमिका दिया गया है ज्यान को, सिच्छा को, एजुकेशन को बहुत हत्पूर समझा गया है भारतिय इतिहास में इसी में देख सकते हैं कि ज्यानम तृतिये मनुजस्टी नेत्रम क्या गया है? कि ज्यान जो है एजुकेशन, सिच्छा, ज्यान ये क्या है मनुस्री की तृतिये नेत्रम समझ पारें तृतिये मनुजस्त नेत्रम मतलब मनुस्री की तीसरी आप की तरह काम करती है अपको एक बिजन देती है आपको सोचने समझने की छमता देती है तो एजुकेशन के वाल आपको तो मतलब एक रटाया नहीं की बात नहीं है, एजूकेसन आपका सरवांगी और विकास है, जो आपको एक बिजन देती है, जो नॉर्मल ही हम अगर ऐसे ही रहे, तो हम वो चीज़ें समझ नहीं हैंगे, लिकर अगर आपके पास एजूकेसन है, आपके पास अच्छी समझ, पारे होंगे, समझ नhou, अगला है की मतलब जो बिद्या है, बिद्या से आपके पुरसार्त करेंकेटेड होते हैं, जितनी विक्ति को ज्यान होगा, उतने अच्छे तरीके सी विक्ति अपने पूर्सार्त का पालन कर सकेगा, और खास करके मौच की तरफ, धर्म की तरफ कि हर एक aspect से link करती है समझ बारे तो ये इसकी कुछ ग्यान की भारतिय ग्यान की परंपरागत विधिया रही है अब अगर बात करें जीवन की संकलपना की तो education को कहा गया है कि education जीवन जीने की कला है जीवन जीने की कला है मतलब हमको इस life में कैसे जीना है कैसे खाना है कैसे पीना है हमको life में कैसे behave करना है जीससे कि हमारी एक अच्छे image बन सके समझ रहे हो दूसरी चीजे समाजी करण सिच्छा समाजी करण का एक बहुत ही महत्तोपोड छेतर है जब हम education करहन करते हैं सीखते हैं कि हमारे समाज में कौन सी चीजे acceptable है कौन सी चीजे हैं जो acceptable नहीं है कौन सी चीजे जिसको समाज accept करती है कौन सी धाडाए समाज मानती है उसकी Sanskrit एक राजनित्तिक धार्मिक वो सारे आचार व्योहार कहीं न कहीं हम education के हमाद्दम से अपनी एक पीडी से दूसरी पीडी को क्या करते हैं ट्रांसफर करते रहते हैं तो एक पीडी में जो चीजे सीख रखी हैं उसको दूसरी पीडी तक पहुचाती है और एक बैक्ति को समाज में कैसा होना चाहिए एक बैक्ति जो है मनले एक बच्चा है वो बच्चा छोटा है तो कैसा होना चाहिए वो बड़ा हो रहा है तो कैसा होना चाहिए किसोरा वस्ता में बहुच गया तो क्या हो क्या अबिलिटी जिसके होनी चाहिए कैसे उसके mind का process होना चाहिए वो किसी और अस्थास ने जो है जो हमारा adult time period है उसमें बहुँज रहा है तो उसमें उसके क्या abilities होने चाहिए क्या इच्छाएं होने चाहिए क्या उसकी सोच समझ होने चाहिए उसके क्या responsibilities है तो वो सारी चीज़ें कहीं न कहीं हम सीखते हैं तो यह क्या है कि जो जीवन की संकलपना है सिच्छा में सामाजी करण है और सरवांगीड विकास है सरवांगीड मतब सभी अंगों का विकास हो रहा है जीवन को हर तरह से एक नया आयाम देने की कोशिस की जा रही है अब अगर हम बात करें कि इसमें गुरू और सिच्छा की संकलपना के बारे में जो बात किया गया है कि गुरू और सिच्छा की संकलपना क्या है तो आप प्राचीन भारती इतिहास उलटकर के देख लोगे कि यह हमेशा से ही ज्यान गुरू, एजुकेशन इन सभी चीज़ों पर बहुत बात हो दिया गया है जब पुरी दुनिया में लोग अपने जो बेसिक नीड्स है उसको पूरा करने में लगे हुए था उस समय भी भारत में एजुकेशन का चलन था लोग सीखते थे, सीखना चाहते थे समझभा रहे हो तो कहीं न कहीं जो हमारी भारतिय सिख्छा है वो प्राचीन काल की सिख्छा रही है प्राचीन समय से हम भारतिय सिख्छा ग्राण करते रहे हैं इसके बाद हमारी जो भारतिय सिख्छा है ना एजुकेशन है, वो कहीं न कहीं religion से related ے क्योंकि हम प्राची भारती इतिहास अग उठा करके देखोगे तो भारत प्राची इनतम समय से ही क्या रहा है धार्मिक रहा है धार्म का रहा है तो अब देख सकते हो कि जो प्राच भारती संस्कृति रही है जो religion रहा है उसमें तमाम साज जार्णना सीखना पड़ेगा. तो वो चीजें आपको समझने के लिए धर्म और साहित्य थे हैं, वो कहीं नए कहीं धूटरीयों सीजों के आने लगा। समझ रहे हैं अब जो सिच्छा रही प्राचीन भारत में हो सिच्छा दो प्रकार की थी एक सिच्छा थी जो कि ब्रामध कालीन सिच्छा रही या फर ब्रामधिय सिच्छा कह सकते हैं और दूसरा रहा है आपका बौध कालीन सिच्छा अब ब्रामधिय सिच्छा क्या है कि जि दांग हो गया महाकाब्य हो गया पुराण हो गया जो सूत्र हो गए आपके इस्मृतियां हो गई तो इन चीजों का एजुकेशन दे करके अगर आपको पढ़ाया जा रहा है तो वह क्या हो गया प्रहमधिय सिच्छा होगी और बहुत कालिन सिच्छा होती है जिसमें हमको महत्मा बुद्ध के पिछले जन्मों की काहाणिया है अन्यतमाम सारी कथा है रहीं इस इकênioन प्रहटोuz और हर एक होद्ग मर्मधिय सिच्छा हो इसमें बहुत मत ठीद्धू संह है इसमें कहा गया है कि Гुरॐ के विना जोयिए ग्यान संभोवि नहिं नहीं गुरू जो है वो आपको ग्यान की घूर्ट पिलाता है। गुरू जो है वो आपको ग्यान से परिपूर्ड कराता है। आप देखोगे हिंदु धर्म में ही आप देखोगे तो उसमें जो एक बहुत महत्तुपूर्ड वक्ति है। गुरूर बर्मा, गुरूर विश्नु, आप इस्लामी खिश्ट्री उठा करके देखोगे अजरत अली फरमाते हैं कि जिस परसन ने आप वो एक सब्द सिखा दिया एक वर्ड भी सिखा दिया है ना पूरी जिंदगी उसके गुलामी करो इसका अर्थ हुआ कि हमको स्वाध्याय करने से पहले गुरू के जो वचन है उनको सुनना जरूरी है क्योंकि अगर आप गुरू के वचन को नहीं सुनोगे और अपनी मर्जी से बस पढ़ते चले जाओगे तो आपको चीजे जो गुड रहस्त हैं वो चीजे समझ नहीं आएंगी और इस तरीके से एजुकेशन क्या हो जाएगा जैसे एक अंधा पढ़ रहा हो बस पढ़ते चला जा रहा हो तो मतलब गुरू की इंपॉर्टन्स है कि जो चीजे आप पढ़ोगे तो आप एक नॉर्मली पढ़ रहे हो तेकिन उसका जो गुड रहस्त है जो उसके रहे हो जो na हुई है असी चीज़ों का एक्सपीरियंस किया हुआ है तो इस सरीके से गुरू की काफी gadget बेता गया और गुरू के बारे बहुताः प्रेशन क्या होने चाहिए सबसे पहनी चैज कि उसके अंदर रहो आaking Characteristics होनी चाहिए अगर Characteristics नहीं है, चरित्र नहीं है तो गुरू कितना भी महान हो उसको निगलिट करेंगे लोग और उसकी कोई वेल्व नहीं होगी और दूसरी चीज है ज्यान यानि कि आपके पास ज्यान ही नहीं है तो आप सिखाओगे क्या तो Characteristics important है और ज्यान भी important है तीसरी चीज है आपका निस्पच ब्योहार श्यानि कि आप Teacher हो, आप पढ़ा रहे हो तो निस्पच ब्योहार यानि कि Students के प्रती आपको किसी से लगाओ या किसी से घृड़ा नहीं होनी चाहिए आपका जो ब्योहार हो, जो आपका Treatment हो निस्पच होना चाहिए जो चीज राइट है उसके लिए होना चाहिए या नहीं कि किसी की तरफ आपका जुखाओ है किसी से आप प्यार से बात करो किसी से आपको घिर्ड़ा है, समझ रहे है निस्पच भाव होना चाहिए पूर ग्यान, अद्भूत वाक सकती और अध्यापन की कलाई यानि कि पूर ग्यान मतलब कि उसको अधा धूरा ग्यान नहीं होना चाहिए कि बस मतलब कुछ भी चीजे थोड़ा सा सीखा और बताना इस्टार्ट कर दिया नई, पूरा ग्यान होना चाहिए अध्भूत वाक सकती, मतलब बोलने की अध्भूत कला होनी चाहिए यानि कि जैसा बोले कि सामने वाला सुनना चाहिए बच्चे सुनना चाहिए, उससे सीखना चाहिए समझ रहे हो, तो वाक कला, बोलने की कला होनी चाहिए और अध्यापन की कला मतलब पढ़ाने की एक style होती एक तरीका होता है कुछ teachers होते हैं ऐसे पढ़ा देते हैं कि आप हो चीजे समझ में आ जाती है जैसे आप खांसर को देखोगे उनकी वीडियो आप देखते चलो जोगा उनको लेगा यार मज़े आ रहे हैं और आप पढ़ते भी चले जोगे सीख भी लोगे और कुछ लोग होते हैं एकदम बोरिंग से होते हैं तो अध्यापन की कला मी बहुत महत्तपूर होती है अगली चीज है अमिट छाप यानि कि जो teacher होता है उसके जो ब्यक्तित होता है करते हैं आपके चीज होती है वह बच्चों पर इक छाप छोड़नी चाहिए अगर वो बच्चों पर छाप नहीं छोड़ पा रहा है तो teacher का एक महत्तपूर काम है कि हो बच्चों की Series पर उनके personality कर छाप छोड़ दे और अगली चीज़ आती है आपका सदाचार हो उसके अंदर बिने सीलता हो तूसरों के दुखों को समझता हो उसके अंदर बिनमरता हो कि बिद्या ददाती बिने हम कहा जाता है कि बिद्या जो है वो बिने प्रदान करती है बिद्या क्या करती है बिनमरता देती है अगर आप सीख रहे हो आपके अंदर बहुत जादे गुड है लेकिन आपके अंदर बिनमरता नहीं है तो आपने सीखा नहीं है वो बस आपने रट लिया है समझवार हो अगर आपके अंदर बिध्या आएगी ना तो आपके अंदर बिनमरता आजाएगी अपने आप तो इस तरीके से गुरू का यह महतो रहा है तो गुरू और सिच्छा की संकल्पना रही है और गुरू एक सिच्छा और एक दूसरे से काफी connected है तो यह है हमारा part 1 जिसमें हमको पराचीन भारति ज्यान और परंपरा के बारे में समझना था जीवन की संकल्पना हो गया, गुरू और सिच्छा की संकल्पना हो गया तो यह था हमारा part 1, second part में हमको सिच्छा का आर्थ, सिच्छा की प्रकृति, सिच्छा का भी सेच्छे वो सारी चीज़ों को हमको एक्स्प्लोर करना है, तो हम बात करने वाले है वो चीज अगली वीडियो में, तो आई फो भी वीडियो तो में समझ में आयोगा, वीडियो वसंद है, तो लाइक जरूर कीचे, पहली बार चैनल पे आए, प्लीज विजीट जरूर कीचेगा, ए इससे कि हम और भी लोगों तक अपनी रीच पहुचा सकें और और भी लोगों की हेल्प हो सकें, ओके मेरे दोस्त, तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जैहिन, जैवारत, थैंक्यू, बाब बाई